कोरोना मरीजों के लिए चिन्हित किए गए आरडी गार्डी मेडिकल कॉलेज की व्यवस्थाएं पूरी तरह चरमरा गई है। कोरोना मरीजों के इलाज के लिए चिन्हित किए गए इस अस्पताल में मरीजों का इलाज तो जिस तरीके से राम भरोसे हो ही रहा है, उसके किस्से हर रोज सामने आ रहे हैं। यहाँ भर्ती मरीज और उनके परिजन खुद अस्पताल में व्याप्त अव्यवस्थाओं और इलाज नहीं होने का वीडियो बनाकर वायरल कर रहे हैं। नतीजतन कलेक्टर मेडिकल कॉलेज का लाइसेंस निरस्त करने का नोटिस भेजकर चेतावनी दे चुके हैं, लेकिन फिर भी समस्याएं जस की तस है। सोमवार को यहां प्रशिक्षु डॉक्टर ने मेडिकल कॉलेज की अव्यवस्थाओं को लेकर हंगामा कर दिया। प्रशिक्षु डॉक्टरों की शिकायत थी कि न तो उन्हें समय पर भोजन मिल रहा है और न ही अन्य सुविधाएं। सोमवार को डॉक्टरों ने आरडी गार्डी में मूलभूत सुविधाओं के न मिलने को लेकर मोर्चा खोल दिया है। कोविड-19 के तहत वार्ड में ड्यूटी कर रहे डॉक्टरों ने अब आरडी गार्डी प्रबंधन के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए कलेक्टर शशांक मिश्रा के नाम पत्र लिखा और हंगामा किया।
3 दिन से क्वारंटाइन में है। हमको रुकने के लिए यहाँ जगह नहीं मिला। प्राइवेट वार्ड में रुकने के लिए बोला, वहाँ जगह नहीं है, तो हम यहाँ पर अभी लेबर सूट में रुक रहे हैं। वहाँ हमको खाने देने भी कोई नहीं आ रहा, हम खाने देने ऊपर जाना पड़ता है। और यहाँ एक कमरे में दो लड़कियाँ हैं, आइसोलेट आने की कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। और पानी भी इतनी गंदा मिल रहा है हमको पीने के लिए।
खाना कैसा मिल रहा है?
खाना भी, खाने में मच्छर आ रहा है।
हाँ।
इस दौरान नर्स और ड्यूटी डॉक्टर से लेकर कोरोना से संक्रमित क्वारंटाइन मरीज भी अव्यवस्थाओं से आहत दिखाई दिए। ड्यूटी डॉक्टरों के मुताबिक बताया कि वे बीमार होने के बावजूद भी ड्यूटी करने के लिए मजबूर हैं। यही नहीं, कमरे में संक्रमण फैलने का भी खतरा है। लेट बाथ में सफाई नहीं हो पा रही है। ऑक्सीजन सिलेंडर भी वार्ड बॉय की जगह ड्यूटी डॉक्टरों को ही उठाकर ले जाने पड़ रहे हैं। पानी के कैंपर भी हम ही ले जाते हैं। ना खाना ठीक से मिल रहा है और न ही चाय। भोजन में कभी डस्ट मिलता है तो कभी मच्छर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 10,000 की राहत राशि की घोषणा की थी, उसका भी नोटिस अब तक नहीं मिला है। प्रशिक्षु डॉक्टरों के मुताबिक उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। VVS Sengar, city channel, Ujjain.
बिल्कुल घटिया खाना आ रहा है, चाय भी ऐसी आती है वो भर के चला जाता है, पता भी नहीं चलता कब भर के चला गया, कब चाय ठंडे हो गए, वो फेंकना पड़ती है। खाना भी ऐसा रख के चला जाता है, कोई पता नहीं चलता कब खाना रख के चला गया हो, कोई टाइम फिक्स नहीं है। 6 बजे कभी 6 बजे आता है, कभी 7 बजे आता है, कभी 7:30 बजे आता है, कोई टाइम फिक्स नहीं है। कैंपर वाले का कोई टाइम नहीं है, कभी कैंपर वाले आ जाते हैं। कैंपर रूम में से हमको नीचे लाना पड़ता है, कैंपर वाला ऊपर नहीं आता है।
हम्म।
जबकि डॉक्टर को RMO में कैंपर ले नीचे से लेकर ऊपर जाता है भरने, या हमको ऊपर से लेके नीचे आना पड़ता है। वो ये सब भेदभाव सब लोग कर रहे हैं, कब कैंपर वाले कर रहे हैं, खाना वाले कर रहे हैं, कब भर के चले जाए कोई पता नहीं चलता उनका।
डस्टबिन में से थालियाँ उठा के धो के उनमें खाना दे रहे वो हमारे सामने धोए थे उन्होंने।
किट का बोलो, किट के आधे सामान तो डबल डबल वही पहन रहे मतलब।
और वार्ड बॉय कोई अवेलेबल नहीं है यहाँ पे, वार्ड बॉय का काम हमको करना पड़ रहा है। ऑक्सीजन सिलेंडर लेके पेशेंट को नीचे लेने जाना पड़ रहा है हमको। 3-3 क्विंटल के पेशेंट हम कैसे उठाएंगे किट पहन के।
ठीक है, और उसके अलावा?
हाँ, और जो सीएम योजना की तरफ 10,000 की योजना आई है उसका कोई नोटिस नहीं है। 33% बढ़ाने का बोला था, उसका कोई नोटिस नहीं है यहाँ पे।